सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार मैं रेनु अइंशुल हूँ एक लेखी का हूँ और एक लेखी का होने के नाते यह मेरा फर्ज बनता है कि मैं अपनी लेखनी के माध्यम से सहित्य के माध्यम से सामाजिक सेवा करूँ लोगों तक अपने विचार पहुँचाओं और मैं बहुत आवहरी हूँ कि आका इश्वानी रामपुर ने मुझे ये मौका दिया कि देश के इस कठिन वक्त में इस कोरणा जैसी महमारी से जूस्ते जन जन में मैं अपनी बात और अपनी विचार से कुछ उस्साह भर सकूँ कुछ हिम्मत उन्हें दे सकूँ कुछ आशा का संचार उनके भीतर कर सकूँ ताकि हस्ते हस्ते वो इस कठिन दोर से विज़ाई होकर निकल सके पुनश आकशवणी रामपुर की समस्थ टीम को मैं बहुत बधाई देती हूँ उनका आभार व्यक्त करती हूँ कि किस तरह अब तक आप सब लोग भी डॉक्टर्स, नर्स और देश के सिपाही की भाती अपनी मोर्चे पडटे हुए हैं हर हाल में अपना कर्तव्य निभा रहे हैं और हम सभी का मनुरंजन कर रहे हैं खुद घर से बाहर निकल कर भी हमें घर में सुरक्षित रहने का संदेश दे रहे हैं और हमें घर बैठे बैठे ही देश के वर्तमान हालातों से अवगत कर आ रहे हैं हर मोर्चे पर तैनाद देश के ऐसे हर सिपाही को, हर कर्मभी को, हर मानव को मेरा कोटी-कोटी प्रणाम और आभार आकाश्वाणी रामपूर अपने जन जागरन के प्रयासों में माननिये प्रधान मंत्री द्वारा समय समय पर देश की जनता को दिये गए उध्वोधन एवं कोरोना से बचाओ के तरीकों के बारे में भी ज्यान वर्धक सूचनाओं से हमें अवगत कराते रहे हैं इस कठिन घड़ी में आकाश्वाणी रामपूर ने एक दोस्त की भूमी का निभाई है आकाश्वाणी रामपूर आपको मेरा बहुत बहुत आभार आपकी एक कठिन मोहिम जरूर रंग लाएगी कोरोना को हराएगी विजय पता का फैराएगी निश्चित ही सभी शोताओं से अपनी बात कहना चाहूंगी कि इस लॉकडाउन और कोरोना से बिलकुल भी परेशान ना हो हताश ना हो ध्यान रखें कि हर रात के बाद सवेरा जरूर आता है अंधकार छटता है और नई उमीद नई आशा जगाता है जैसे कि इस कहानी में प्रताप और सुनाइना जी के साथ हुआ अच्छी खासी जिन्दगी चल रही थी रेटाइर्मेंट के बाद पती पतनी की दोनों गाउं में ही जाकर बस गए थे जड़ों को जड़ों से ही मिला कर खुब खुश थे दोनों घूमते फिरते यात्राएं करते अपनी जिन्दगी में हर तरह से मज़े करते कोरोना वाले टाइम में ये दोनों भी योरोप के ट्रिप से लोटे हालां कि समय हो गया था काफी लोटे हुए लेकिन जिसको भी उनके इस ट्रिप के बारे में पता था सबने फोन पर उन्हें सलह मश्विरे देने शुरू कर दिये कि वो तो बाहर की यात्रा करके आए हैं कोरोना वाइरस अपने साथ ही लेकर आए हैं वगेरा वगेरा गाउं में तो बात वैसे ही जल्दी फैल जाती है सो जल्दी ही बात उनके आसपा सभी को पता चल गई और सभी ने उनसे दूरी बनाना शुरू कर दिया यहां तक कि जो उनके या दूद वाला या काम वाले भी आते थे उन्होंने भी आना बंद कर दिया बहुत समझाया उन्होंने लोगों को कि हम तो जाने कितने दिन पहले ही वापिस आ गए थे तब तक तो कुछ नामों निशान भी नहीं था कोरोना का और भई हमें न खांसी जो काम हुआ है न बोखार इत्यादी कोई सिंटन्स भी तो नहीं क्यों ऐसे आचूतों जैसा वेभार हमारे साथ हो रहा है लेकिन भाईया ये पवलिक है वो भी गाओं की जो बात दिमाग में घुज गई तो घुज गई बड़े परेशान बेचारे पती पतनी कई दिन निकल गए परेशानी कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी घर से बाहर निकलते तो लोग दूर से ही उन्हें देख इधर उधर हो जाते जबकि मास्क और गलब्स पहने होते उन्होंने कोई रहा समझ नहीं आई तो पतनी की सलापर हॉस्पिटल पहुँची गए और टेस्ट नेगेटिव होने पर भी पूरे पंदरा दिन पती पतनी दानों हॉस्पिटल में कॉरंटाइन वार्ड में रहे लगा कि चलो अब तो मसीबत दूर होगी अपनों के बीच अपने बन कर रह सकेंगे मगर नहीं उसके बाद घर आने पर भी लोगों का उनके प्रती रवाईया नहीं बदला लोग बस उनसे दूरी ही बनाये रखते मानो कोरोना दूर से ही उन्हें जकर लेगा खुद उन्हें भी पता था कि आजकल सोशल डिस्टेंसिंग चल रही है पूरे देश में लोग डाउन पहले 21 दिनों का उसके बाद फिर दोबारा बढ़ जाना घर से बाहर सामान इत्यादी लेने के लिए निकलने पर मास्क का प्रयोग करना हाथ धोना सैनिटाइजर यूस करना सामान अच्छे से धोकर प्रयोग मिलाना वगेरा वगेरा वो दोनों तो इन सब के साथ खुद अपने मन से भी लड़ रहे थे एक लॉकडाउन बाहर चल रहा था एक उनके भीतर हॉस्पिटल से आने के बाद तो जिन्दगी और कठिन लगने लगी थी उन्हें लोगों को समझाएं भी तो कैसे लोग उन से जब दूर ही भागेंगे तो फिर कैसे कुछ सोच विचार कर उन्होंने डॉक्टर सहब से ही बात की और उन्हें राजी किया गाउन के लोगों को कोरोना के विशय में सब सही सही जानकारी देने के लिए हलांकि लोगों को एकटा करना समझदारी नहीं था लेकिन जिस तरह सरकार समाचार पत्र रेडियो और टीवी के माध्यम से अपनी बात जन जन तक पहुँचा रही है डॉक्टर सहाब को भी खयाल आया और सबसे पहले गाउं के मुख्याजी को भीच दिया साथ ही उनको फोन भी कर दिया कि इसे खुद भी देखें समझें और गाउं में सब को समझाएं भी क्योंकि प्रावलम को बढ़ाना कहां की समझदारी है ये वक्त है एक दूसरे का साथ देने का हिम्मत देने का सही बातों के पालन करने का ना कि जबरदस्ती बेकार की ब्रहनतियां पालने का तो कहना ना होगा कि डॉक्टर साब की इस वीडियो ने इस सही जानकारी ने सब की आखें खोल दी और सबको प्रताप और सुनैना के प्रती अपनी ज्यादती और गलत बेभार का एहसास हुआ तो शुताओं यही कहूंगे कि किसी भी पपत्ती का कठिन समय का हिम्मत से समझदारी से सामना करना चाहिए तो वो दिन दूर नहीं जब सफलता भी आपके कदम चुमेगी और विजय की आपको मिलेगी इस विजय पताका में दो शब्द और जोड़ूंगी बेखोफ भोर तेरा इंतजार है कोरोना बस तेरे जाने का इंतजार है बहुत हुआ तेरा सब को डराना धमकाना लोगडाउन में बेवस चीना गैद घर में करवाना बहुत हो गई दूर से अपनों से दूआ सलाम मिलन की अप तो मित्रों से बस धरकार है बेखोफ भोर तेरा बहुत बेसवरी से इंतजार है एक बार पुनश आकाश्वणी रामपूर को मेरा नमन और आभार मेरी बात समास तक पहुँचाने के लिए आप यूँ ही अपने इस कोरोना मोहिम में डटे रहिए विजई भव जै हिंद